आपका स्वागत है मेरा नाम निधीमित्तेल है कैसा कि आपको पता ही है हमारे यहां पर जो यहां पर लास्ट क्लास हुई थी यूपी एप्यो एग्जाम में जो आपका पुलिस एप से लेवर्स में आ रहा है उसी के रिगार्डिंग हमने यहां पर मल्टीपल चॉइस कोशन स्टार्ट करने चुके थे आज हम उसी के रिगार्डिंग उसका सेकंड पर स्टार्ट करने जा रही हैं तो ठीक है पिर अपन आचन से पीरितों को प्रतिकर अधिनिर्नित करने का प्रापधान प्रोविजन हैस बीन मेड तू अवार्ड कमपनेशेशन टू विक्टिम्स ओफ मिसकंड़क्ट रेजिदेंट और पर संट इंट्रेस्टेट इन दा लेंड एक एक करके अगर ऑप्शन देखें श्रेक्श पाररीं तर attracted데 यह सनों प्रतिकर अधिकारीं सैक्शन 14 बताता है रेल और अन्य कर्मों के आसपास अट्रिक्ट पूलिस की नुपति धारा पंदरा बताताए विचुपत या संक्टपून जिलों में अट्रिक पूलिस की तैनाती रखना और 89生ा बताता आथ निवासियों या भूमी में हित्वत व्यक्तियों के दुराचन से पीरितों को प्रतिकर अधी निर्णित करना तो इस संभंद में धारा पंद्रा ए जो है वो इसको यहाँ पर डील करता है कोशन जब छेत्र के निवासियों द्वारा किसी व्यक्ति को घंबीर चोट या मित्यू होती है तो वह व्यक्ति किससे मुआपजे का हगदार होगा यहाँ पर हम बात क्या कर रहे हैं इस संभंद में हम यहाँ पर इस संभंद में बात कर रहे हैं जब छेत्र के निवासियों अभी यह कोशन अपने रीट करा था प्रतिकर करने प्रतिकर इस इहां पहीं कि संबंद में किस से प्राप्त किया जाएगा इस बात के रिगार्डिंग कमपेशन होगा की वह जो पीलित व्यक्ति है उसको कंपेशन मिलने की बात हो रही है धारा पंद्रा एको रीट करें सक्लोज एको आप यदि ऐसे किसी छेत्र में जिसकी बाबद ठीक पूर्वत्ती धारा के अधीन अधी सूचित कोई उद्गोशना प्रदत है ऐसे छेत्र के निवासियों या उनके किसी वर्ग या अनुभाग के दुराचन के कारण कोई मित्य गोर उपहीत या संपत्ती की हानिया नुकसान हुआ है तो ऐसे छेत्र के निवासी ऐसे किसी व्यक्ति के लिए जो यह दावा करता है कि उसे दुराचन च्छती उठानी परी है उस व्यक्ति को वह प्रतीकर देंगे कंपंशेशन देंगे और वह पीरित व्यक्ति यहां इस संबंद किसके पास जाकर एप्लिकेशन लगाएगा शती की तारिक से एक महा या ऐसी न्यूंतम कालावधी के अंदर जो वहित की जाए उस जिले या जिले के उपखंड के जिसके अंदर ऐसा चेत्र इस्तित है मजिस्टेट सहाब से ऐसा प्रतिकर के लिए आवधन करना प्र विध्वों रहेगा aid 19 के तहट कितना जर्माना लगाया जा सकता है अब 19 पर जब आओना वसंसे पहले रीट करना धारा सत्रा और अठारा और उन्निस को इन तीनों को मिला कर रीट करना तब अच्छी तरह समझभा होगे दारा सत्रा कहता है इस पेशल पुलिस फोर्स के बारे में विशेश पुलिस अधिकारी की बात करता है धारा सत्रा धारा 18 कहता है विशेश पुलिस अधिकारियों की शक्तियां और 19 यह कहता है कि विशेश पुलिस अधिकारी के रूप में सेवा करने से इंकार करना शर्म कोई व्यक्ति विशेश पुर्वक्त विशेश पुलिस अधिकारी के रूप में न्यूक्त हुआ है पर ऐसा व्यक्ति बिना किसी reason के बिना किसी sufficient reason के ऐसी सेवा करने में या ऐसी विधीपुन आग्या या निर्देश का जो उसे कर्टब्यों के पालन के लिए किया जाए जो उसकी service करनी है उसे as a police officer की रूप में कोई व्यक्ति अपोइंट हुआ है 17 के अंतरगत और वह व्यक्ति अपनी सेवा इस प्रकार की दिये जाने से मना करता है बिना किसी sufficient cause के वह ऐसा कर रहा है अपनी service करने में वह negligency कर रहा है इंकार कर रहा है तब यहां पर अब क्या होगा अब बहुत समझ में आई आई आप पर किस प्रकार के जुर्माने की बात हो रही है क्यूं जुर्मान लगाया जाएगा उसके ऊपर टिक है तब यहां पर मजिस्टेट के समझ दोस्थ रोने पर ऐसी उपेच्चा इनकारी अबग्या करने के लिए 50 रुपे से अनाधिक जुरुमाने से डंड़निये होगा आपको आंसर मिल गया होगा क्यों कि सही आंसर दे रखा तक कितना जुरुमान लगाया जाएगा धरा उन्नीस के अंतरगत प्रतेग उपेच्छा नेगलिजेंसी इंकार और अवग्या करने के लिए 50 रुपे से अनाधिक जुरुमाने से डंडनी होगा ऐसी प्रतेग उपेच्छा इंकार अवग्या करने के लिए प्रतेग उपेच्छा ने बैट नहीं रहा है इस वजए से नन उफ दिया वह इसको माना जाएगा और हमने यह भी जान लिया कि धारा 19 एक्चुली में है क्या बताईए पुलिस अधिकारियों के कर्तव से संभंदित कौन सी धारा है जब इसका आंसर करो तो ओप्शन को देखते चलो धारा 21 की अगर हम बात करें तो वह बताती है ग्राम पुलिस अधिकारी के बारे में धा थारा 13 बताती है व्यक्तिगत खर्चे पर पुलिस अधिकारी के नियोजित पुलिस अधिकारी और सही आंसर होगा पेजेंट कोशन का थारा 23 जोए यहां पर पुलिस अधिकारीयों के करतवे से रिगार्ड करती है कोशन यदि किसी व्यक्ति को धारा 15 एक तहत नुकसान हो आपकी बज्न क्युक्कर कि कि यह बात बतलाई थी में आपको संभंन नहीं बताया था कि 12 मेंटर आप बात कर रहे हैं कि मांग कर रहा है किसके पास वो एप्लिकेशन लगाएगा कंपाइशेशन के लिए संबंद में उस जिले या जिले के उपखंड के जिसके अंतरगत ऐसा चेतर इस्तित है मजिस्टेट सहाब से अप्रतिकर के लिए आफ़दन करा जाएगा संबंद में और इतने समय के भीतर छती की तारिक से जिस दिन इंजूरी हुई है तब से एक महीना या ऐसी न्यूंटम काला अवधी के अंदर लेकिन मैंने आपको इसमें एक बात कही थी कि आप 15 एक को कम्प्लीट रीट करिएगा तो आपको पता चलेगा कि यूपी अमेंडमेंट के तहत अगर हम बात करें तो पुलिस अध कि दारक्कल नयक्त के जाцо यूपी में कितने महीने के भीतर रावधन किया जाएगा तो या किसी किकारी को विशेच कर देने से गारा करता ए तो पुलिस दको सही आंसर पता है ना Solar के अंतर गत्रिकन में से बारे में थारा अठारा विशेश प्रुसधिकारी की शक्तियां बताती है धारा उन्निस बताती है कि जो व्यक्ति विशेश प्रुसधिकारी के रूप में न्यूक्त हुआ है यदि वो मना कर दे अपनी सेवा वगरा देने से है विशेश प्रसरीकारी के रूप में सेवा करने सेistesución न करती है विशेश प्रसरीकारी के रूप में नुक्ति connection अगर किसी व्यक्ति को धारा 15 के तहत नुकसान हुआ है तो उसे कितने दिनों के बीतर आविदन करना चाहिए धारा 15 जवाब रीट करती है तो वहां इस संबंद में एक मास्चती की तारिक से एक मास्च के अंतरगत आविदन कर देना चाहिए और अगर यूपी में पूछता वह यूपी के तैद कितने समय के अंतरगत है तो तीन महीने का होता कितना है एक महीने की बीतर आविदन कर देना चाहिए कोशन पुलिस अधीनियम 1861 की कौन सी धारा में प्रावधान है कि पुलिस अधिकारी के रूप में न्यूक्त हुआ है व्यक्ति वो अपनी सेवा देने से इंकार कर रहा है धारा 21 ग्राम पुलिस अधिकारी के बारें बताती है और धारा 22 बताती है इस संबन्ने कि पुलिस अधिकारी सदेव कर्तव्य रून रहेंगे प्रतेग पुलिस रूप में नियोजित किया जा सकेगा अधारा 22 इसको बताती है कि पुलिस अधिकारी को मजिस्टियर्ट सहाब को आवश्यक जानकारी देनी है जारा 24 कि पुलिस अधिनियम 161 और जितने भी कोशन्स आपके सामने आए हैं जहां तक मुझे याद आता है उन सब के रिगार्डिंग आपकी ठीकल क्लासिस भी यहां पर करवाई गई हैं जिसमें मैंने कम्प्लीट स्यक्षन अच्छी तरह से आपको बताएं हैं आप उन क्लासिस को भी अटेंज जरूर कर लीजिए गा पुलिस अधिनियम की कौन सी धाना में प्रापधाने की अगर पुलिस अ बताएं कौन सा अब मैं आपको बात बता दूं यहां इस संभंध में जब आप इसको रीट करते हैं कि कोई अगर है तो वह पुलिस ऑफिसर होंगे वह उसको तुरंत अपने चार्ज में लेंगे और उसका डिस्पोजल बगएरा कैसे किया जाएगा इस संभंध में पुलि अधिकारी द्वारा अपने चार्ज में लिया जाएगा तो यहां आप इस संभंध में धारा 25 धारा 26 और 27 आप इन तीनों को एक सार्ट करिएगा तब आप इस तरह के प्रोविजन को अच्छी तरह से समझ पाएंगे उसको चार्ज करने संभंध में उसका डिस्पोजल अधिना दावे वाली संपत्ति को अपने भार साधन में लेंगे और इसके वयन की बाबत मजिस्टेट के आदेशों के अधीन होगी जारा 26 कहती है मजिस्टेट संपत्ति को निरुत कर सकेंगे और उद्गोशना निकाल सकेंगे 27 कहती है यदि कोई दावेदार उपस्तित नहीं होता है तो संपत्ति का अधीहरन तो पेजेंट कोशिन में सही आंसर होगा धारा 25 कि यदि किसी व्यक्ति को अधारा 15 एके तहत नुकसान हुआ है तो उसे किस से आवदन करना चाहिए दिले के डंडाधिकारी जैंगे चलिए फिर इसी के साथ में अपनी आची क्लास करती हों कि मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए कि आपको क्लास किसी लग रही है और जादा से साथ इस क्लास को आप लाइक शेयर करी तो चलिए पिर इसी के साथ में अपनी क्लास क्लीट कर तो